अगले कुछ मिनट के सेशन में आप जितनी भी चीज़ों को सुनोगे, सीखोगे और समझोगे, ये आपकी, मेरी, किसी टॉपर की या किसी फेलियर स्टूडेंट की कहानी नहीं है। ये हम सबकी कहानी है। हम सब एक जैसे हैं, हम सब ग्रेजुअली प्रोग्रेस करते हैं, हम सब ग्रेजुअली चीज़ों को सीखते हैं गलतियां करके। इस एग्जाम में बस देखना ये होता है कि कौन एग्जाम के पहले from the very first attempt उन गलतियों को सीख जाता है और वो फर्स्ट Attempt में इस एग्जाम को क्रैक कर लेता है। वहीं कुछ स्टूडेंट्स दो, तीन और चार अटेम्प्ट्स तक उन गलतियों को रेक्टिफाई नहीं कर पाते, उसके अलग-अलग कारण होते हैं। अगर आपने उन गलतियों को रेक्टिफाई करना सीख लिया एग्जाम के पहले, जैसा मैं हर बार कहता हूं, एग्जाम के बाद तो हर कोई शक्तिमान बन जाता है, सिर्फ उंगली उठाता है और उड़ना शुरू कर देता है कि है ऐसे क्वेश्चन मैं तो फोड़ दूंगा। अगर आपने शांति से बैठ के उन कॉमन मिस्टेक्स को जो मैंने इतने सारे स्टूडेंट्स को मेंटोर करने के बाद पर्सनली एनालाइज की है, आप सीखते हो, तो आप बाकी स्टूडेंट्स से बहुत बेहतर तरीके से न सिर्फ पढ़ पाओगे, न सिर्फ अपना टाइम बचा पाओगे, न सिर्फ अपनी एनर्जी बचा पाओगे, बट एक राइट डायरेक्शन में आप वो हर चीज कर पाओगे जो आपको एग्जाम क्रैक करने में मदद करेगी। और मैं इस पर्टिकुलर लेक्चर में आपको वो हर चीज with the help of example, with the help of question to the mark point आपको सिखाने की कोशिश करूंगा। बस इसको आखिरी तक जरूर देखना, और बीच में अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये चीज समझ में नहीं आ रही है तो कुछ देर तक सिर्फ वेट करो, आपको हर चीज एक लिंक बेस्ड मैनर में समझ में आएगी। देखो, मैं क्वेश्चन से इस लेक्चर की शुरुआत करता हूं। UPSC mains 2024 में एक क्वेश्चन पूछा गया और मैं ये दावे से कह सकता हूं, आप किसी भी स्टूडेंट को उठा के ये पूछ लेना कि लोक अदालत और एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल इस क्वेश्चन में उसने चैलेंज फेस किया या नहीं किया। इसके क्या कारण है वो भी मैं अभी बताता हूं और कैसे उसको हम रेक्टिफाई करेंगे मैं आपको ये भी बताता हूं। देखो, सबसे पहली चीज जानना ये जरूरी थी कि ये लोक अदालत और एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल का क्वेश्चन टफ था, ठीक है। अब एक बार ये देखने की कोशिश करो कि ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। ये क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे एक्सप्लेन करो और डिस्टिंग्विश करो इन दोनों टर्म्स के बीच में, whether they entertain civil as well as criminal cases, civil as well as criminal cases, right. अब देखो मजे की बात, सिर्फ आप नहीं, सिर्फ मैं नहीं, हम में से हर कोई लोक अदालत के बारे में, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के बारे में पढ़ता रहा है। एक तो यार पता नहीं क्यों मैं बार बार एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल बोल रहा हूं पिछले तीन दिन से, ये आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल है, ठीक है। ऐसा होता है कभी कभी जब प्रेशर में फैकल्टी भी होती है। खैर, तो लोक अदालत और एडमिनि आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल, इस पे क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अब मैं मान ही नहीं सकता कि कोई भी एक सीरियस एस्पिरेंट है उसने इन दोनों टर्म्स के बारे में पढ़ाई ना की हो। लगातार मीडिएशन, कंसिलिएशन, आर्बिट्रेशन के कॉन्सेप्ट पे बात चल रही थी, मीडिएशन बिल के बारे में बात चल रही थी, मगर ये क्वेश्चन चैलेंजिंग इसलिए बन जाता है क्योंकि ये क्वेश्चन इन दोनों को डिफाइन करने का क्वेश्चन नहीं है। बहुत ध्यान से समझना, इन दोनों को डिफाइन करने का क्वेश्चन नहीं है। ऑफकोर्स एक एक लाइन लिख दोगे, बट एक्चुअली में वो जो क्वेश्चन है वो इन दोनों के बीच में डिस्टिंग्विशन पूछ रहा है, डिफरेंस पूछ रहा है, एक इधर एक इधर, मैच करो, और बोल रहा है कि ये सिविल और क्रिमिनल केसेस को एंटरटेन करते हैं कि नहीं। ये दूसरा पार्ट है क्वेश्चन का, आपको ये बताना पड़ेगा इन दोनों के कंपैरिजन फॉर्मेट में जब आप चार्ट बनाओगे तो इस क्वेश्चन का भी आपको जवाब देना पड़ेगा। अब देखो, बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत सारी बातें बोलते हैं, हो सकता है इस वीडियो के नीचे भी बोलें। जब मैं उनको ये बात बोलता हूं कि प्री के क्वेश्चन को कन्वर्ट किया जाता है Mains के क्वेश्चंस में और Mains के क्वेश्चन को कन्वर्ट किया जाता है प्री के क्वेश्चन में, और ये मैं आपको प्रूव करूंगा, ठीक है। बट इस प्रूफ के बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत सारी बातें बोलते हैं, और सिर्फ ये लौता ऐसा क्वेश्चन नहीं है जिसमें ये चीज सटीक बैठेगी। ऐसे मल्टीपल क्वेश्चन मैं आपको डेली जब न्यूज़पेपर सेशन कंडक्ट करता हूं आपके साथ, मैं आपको बताता हूं। अब देखो मैंने क्या बोला, प्री के क्वेश्चन Mains में बैठते हैं और Mains का क्वेश्चन प्री में बैठता है, ठीक है। बहुत ध्यान से देखना जो चीज दिखाने जा रहा हूं। तो देखो, सबसे पहले हम लोगों ने right to free legal aid के इस डॉक्यूमेंट को पढ़ा था। अच्छा, अब ये जो डॉक्यूमेंट है, आप टेलीग्राम पे जाके इस चीज को जरूर देखना, जरूर जरूर देखना। उसका मैं कारण बताता हूं, आपको ये चीज समझ में आएगी कि कैसे एग्जाम के पहले इस पर्टिकुलर टॉपिक को, इसकी इंपॉर्टेंस को और इसके क्वेश्चन को हम लोग प्रेडिक्ट कर पाए। और ये प्रेडिक्ट कोई एस्ट्रोलॉजी वाली चीज नहीं है कि कोई अंधा तुक्का लग रहा है। लगातार ये जो टॉपिक है ये न सिर्फ न्यूज में बना हुआ था, बल्कि यूपीएससी ने सीडीएस की एग्जाम में 2024 में इस क्वेश्चन को पूछा था। अब जब मैं सीडीएस बोलता हूं तो आपको और आपके से बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये लगता है कि यार ये सीडीएस की बात हमसे क्यों कर रहा है, बट ये देखना और सीखना आपके लिए जरूरी है। देखो, ये यूपीएससी सीडीएस का क्वेश्चन है। Which of the following statement with respect to the right to have a legal aid is or are correct? ठीक है, उसने यहाँ पे लीगल एड कमिटी का एक ऑप्शन बनाया, अरेस्ट ऑफ अ पर्सन का क्वेश्चन बनाया, डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसी से इसको कनेक्ट किया, ये लीगल एड का क्वेश्चन है।
अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो इस क्वेश्चन में कहीं पर भी, कहीं पर भी किसके बारे में बात नहीं हो रही है, लोक अदालत के बारे में। और हम किस टॉपिक पे आंसर ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं? हम तो लोक अदालत पे क्वेश्चन का आंसर ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। बस यही चीज हमको सीखनी है। अब इस लीगल एड के क्वेश्चन से मैं लोक अदालत को कैसे पढ़ूं और मुझे कैसे पता चला कि लोक अदालत पे 2024 में क्वेश्चन आने वाला है। अच्छा, 2024 छोड़ो, मैं तो आपको यह भी बताता हूं कि 2025 में प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन आने वाला है, डेल श्योर। क्योंकि अगर आप इस गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट को देखोगे, पहली बात तो आप में से 90% से भी ज्यादा लोगों को आज तक ये गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट दिखा ही नहीं होगा। उसका भी एक कारण है, क्योंकि आपने कभी भी गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट पढ़ने की कोशिश ही नहीं करी। आपने हमेशा क्या कोशिश करी कि नालसा पे शॉर्ट नोट्स पढ़ लिए जाए। आपने हमेशा क्या कोशिश करी कि right to free legal aid के बारे में चीजों को रट लिया जाए। लोकपाल लोकायुक्त जब पढ़ते हैं, लोक अदालत जब पढ़ते हैं तो उनके शॉर्ट वर्जन पढ़ लिए जाए और आगे बढ़ ले जाए। यही करा आपने। अब मैं आपको इसकी इंपॉर्टेंस बताता हूं, किसकी। अगर आप गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स को पढ़ते हो, रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशंस के डॉक्यूमेंट्स को पढ़ते हो, डायरेक्ट वर्बेटिज्म क्वेश्चन आता है, वर्बेटिज्म। साथ ही अगर आप यूपीएससी की डिफरेंट एग्जामिनेशंस को फॉलो करते हो, उनके क्वेश्चंस को फॉलो करते हो, तो आप ट्रेंड को पकड़ सकते हो, और जिसने ट्रेंड को पकड़ लिया उसने इस एग्जाम को फोड़ दिया। अब टेलीग्राम पे जब आप जाके देखोगे तो थर्ड ऑफ मे को हमने इस चीज को डिस्कस किया था, इस पूरे इशू को। अब देखो अगली इंपॉर्टेंट चीज जो मैं दिखा रहा हूं, इस पूरे डॉक्यूमेंट पे एक बहुत कीनली ऑब्जर्व की नजर रखना। देखो इसमें आर्टिकल्स पे बात बताई गई है बहुत सारी। हाँ देखो यहाँ पे preamble, socio economic, political preamble से कनेक्ट करके, उसके बाद में अगर आप आगे बढ़ोगे तो डीपीएसपी से कनेक्ट करके, है ना, ये सारी बातें बताई हैं। जब मैं आपको इस टॉपिक को पढ़ा रहा था, और जब भी मैं बोलता हूं आपको कि मैं इस टॉपिक को पढ़ा रहा था, मेरा हमेशा उससे मतलब होता है एग्जाम के पहले, एग्जाम के बाद पढ़ाने का कोई सेंस नहीं है। अगर मैं आपको एग्जाम के पहले इस चीज को नहीं पढ़ा पाया और ये एग्जाम में आ गई तो मेरे होने और ना होने का कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है, दोनों एक जैसी चीज हो जाएँगी। तो मैं आपको ये बता रहा हूं कि अगर मैं आपको एग्जाम के पहले ये पढ़ा सकता हूं तो वो आप भी पढ़ सकते हो। अब देखो, जब मैं आपको पढ़ा रहा था मैंने आपको क्या बात बोली थी कि ये जो सर्विसेज ऑफर्ड की जा रही हैं लीगल सर्विसेज अथॉरिटी के द्वारा, इनको एक एक को ध्यान से पढ़ना, ये आपसे प्री में पूछेंगे। प्री में नहीं आया कोई बात नहीं, मैंने आपको ये बताया था कि जो क्वेश्चन अभी हमने नीचे डिस्कस किया अरेस्ट ऑफ अ पर्सन के बारे में, वो अरेस्ट ऑफ अ पर्सन के बारे में आपको किसी भी कोचिंग के इंस्टीट्यूट के नोट्स कहीं पे भी कोई चीज नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि ये चीजें कोई भी नहीं कवर करता है। और देखो इस पे उन्होंने क्वेश्चन पूछा था verbatim, police must inform nearest legal aid committee about the arrest of a person immediately after such arrest. दिख रहा है आपको? और अब इस ऑप्शन को देखो यूपीएससी सीडीएस के, duty of the police to inform the nearest legal aid committee immediately after the arrest of a person. आपको समझ में आ रहा है कि एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिससे वर्बेटिज्म क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और वो आपको अभी तक पता भी नहीं है। अब आप में से कई लोग ये बोल सकते हैं कि एक क्वेश्चन के लिए ऐसे तो तू हर बार अलग अलग डॉक्यूमेंट बताएगा कि देखो ये उस डॉक्यूमेंट से आया, ये उस किताब से आया, तो क्या इतनी सारी चीज़ें पढ़े? नहीं, इस पर्टिकुलर PDF से कम से कम 10 से 15 क्वेश्चन यूपीएससी अलग अलग तरीके से पूछ चुका है, अलग अलग तरीके से, ठीक है, जैसे नालसा के बारे में, लीगल सर्विसेज के बारे में, मेंस में, प्री में, एक्सेट्रा। अब मैं सारी चीज़ें तो आपको बता नहीं सकता वरना एक घंटा इस टॉपिक पे निकल जाएगा। खैर, अब आते हैं दूसरी चीज़ पे। यहाँ पे अगर आप इस PDF को पढ़ते, जो कि मैंने आपको पढ़ाई थी, आपने अगर रिवाइज की होती, लोक अदालत का कॉन्सेप्ट आप ये देखो कि कितने ल्यूसिड मैनर में इन लोगों ने आपको एक्सप्लेन किया है। लोक अदालत एक जुडिशियल बॉडी है, क्यों सेटअप की जाती है? To facilitate peaceful resolution of dispute between litigating parties. Power कैसी होती है? ऑर्डिनरी सिविल कोर्ट क्या क्या कर सकती है? लोक अदालत किस तरीके के मैटर को सॉल्व करती है, except which are non compoundable. अब यहाँ पे कंपाउंडेबल नॉन कंपाउंडेबल क्या डिफरेंस होता है, बेल में क्या, बेल का मतलब क्या होता है, bailable offence, non bailable offence, ये क्या होते हैं। ये सारी चीज़ें बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ अगर लिंक करके आपने पढ़ी है तो मुझे सिर्फ इतना सोच के बताओ कि क्या लोक अदालत का कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में एकदम क्रिस्टल क्लियर है, और क्या इसी लोक अदालत को सिविल और क्रिमिनल केस से जब कनेक्ट करके आपसे पूछा तो क्या आप उसका जवाब यहां से उठा पा रहे हो? इसीलिए मैं आपको ये कह रहा हूं कि ये वो गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट है, और मैंने पढ़ाते हुए भी आपको ये बोली थी बात, टेलीग्राम पे अभी भी लिखी हुई है वो बात कि यूपीएससी पागल हो चुका है। मैंने एग्जैक्टली ये शब्द लिखा था वहां पे कि UPSC has gone mad on the free legal aid and Lok Adalat and these type of concepts, they are asking random questions. और वो चीज मैंने क्यों बोली थी? वो चीज मैंने बोली थी क्योंकि जब मैंने इस क्वेश्चन को उठा के देखा था यूपीएससी सीडीएस के, तो मैंने ये चीज फील करी कि अगर मैंने या मेरे किसी स्टूडेंट ने ये डॉक्यूमेंट नहीं पढ़ा होता तो वो अगर खुदा ना खास्ता सिविल सर्विस में क्वेश्चन पूछ लिया तो हम नहीं कर पाएंगे, कर ही नहीं सकते। मैं आपको किसी भी अग्रीमेंट पे लिख के देने को तैयार हूं, और आप खुद सोचो ये चीज, क्या मैं गलत बोल रहा हूं?
तब जाके मैंने ये डिसाइड किया कि नहीं, अगर ऐसा ट्रेंड आ रहा है तो हमें कोई ऐसा डॉक्यूमेंट कवर करना पड़ेगा जिसमें सारी चीजें कवर्ड हों। और फाइनली मैं इस डॉक्यूमेंट के कंक्लूजन तक पहुंचा कि हम इस पूरे डॉक्यूमेंट को पढ़ेंगे। और देखो इस डॉक्यूमेंट को पढ़ा तो हमारा फायदा हुआ, ठीक है। अब इससे हमने सीखा क्या? क्या हम ये सीखने आए कि एक क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना था बस फ्री लीगल एड? नहीं, हम यहां पे ये चीज सीखने आए हैं कि अगर कोई भी चीज बहुत ज्यादा न्यूज में चल रही है, बार बार यूपीएससी अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में किसी चीज को पूछ रहा है, तो ये हमारा दायित्व है कि अगर उसने फ्री लीगल एड के बारे में पूछा है तो हम यहाँ पे लोक अदालत के बारे में भी पढ़ के जाएं। सिर्फ यही नहीं, अब हो सकता है कि यूपीएससी प्रीलिम्स 2025 में वो लोग नालसा के बारे में पूछ लें, ये हमारा दायित्व हम पढ़ के जाएं। सिर्फ यही नहीं, हो सकता है अगली बार डीपीएसपी से कनेक्ट करके लोक अदालत या फ्री लीगल एड के बारे में पूछा जाए कि ये कहां पे मेंशन्ड है, ये हमारा दायित्व है। अब ये हमको काम करना है। उन्होंने हमको ट्रेंड सेट करके बता दिया है कि देखो हमने दो बार क्वेश्चन पूछ लिए, एक बार सीडीएस के प्री में, एक बार सिविल सर्विसेज की मेंस में। अब अगर तुम पढ़ के नहीं आ रहे तो ये तो टोटली तुम्हारा फॉल्ट है। पहली चीज समझ में आई, ठीक है। अभी तक हमने क्या क्या चीजें सीखी हैं, बहुत ध्यान से समझना। प्री के क्वेश्चन मेंस में पूछे जाते हैं, मेंस के क्वेश्चन प्री में पूछे जाते हैं, ठीक है। अब आते हैं सेकंड लर्निंग पे। अब आप क्योंकि बोल सकते हो कि ठीक है लोक अदालत तो तूने पढ़ा दिया, सिविल क्रिमिनल ये तो कर लेंगे, मगर तूने अभी तक ये चीज नहीं पढ़ाई कि इन दोनों को सामने कंपैरिजन फॉर्मेट में कैसे लिखना है। हाँ, अब इसका जवाब भी सुनो, मगर पहले उसके पहले मैं आपको आर्बिट्रेशन, इस बार सही बोला है मैंने, <laughs> आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल्स के बारे में बताता हूं। तो देखो अब यहां पे ये जो आर्बिट्रेशन, कंसिलिएशन और मीडिएशन की बात चल रही थी, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया इस क्वेश्चन को शुरू करने के पहले। अच्छा देखो, मैं बार बार आपको अब ये नहीं बता सकता कि ये देखो अल्टरनेट डिस्प्यूट रिजॉल्यूशन के टॉपिक को यूपीएससी ने प्री में कहां कहां पूछा है, मेंस में किन किन एग्जाम्स में पूछा है, क्योंकि मैं ऑलरेडी आपको सारी चीजें पढ़ा चुका हूं। मैं तो सिर्फ अपने स्टूडेंट्स को ये चीज समझाना चाह रहा हूं कि जो चीजें आपने जिस तरीके से पढ़ी है उसको इंप्लीमेंट कैसे करना है। देखो सेकंड एक बहुत बड़ी लर्निंग है जो इस कीवर्ड से निकलती है, इंप्लीमेंटेशन पार्ट। देखो मैं ये बिल्कुल नहीं बोलूंगा और ऐसा होता भी नहीं है कि मैं अकेला हूं जिसने इस अल्टरनेट डिस्प्यूट रिजॉल्यूशन के टॉपिक को थ्रू आर्बिट्रेशन, कंसिलेशन, मीडिएशन, इन तीनों में क्या डिफरेंस होता है, आर्बिट्रेशन काउंसिल ऑफ इंडिया क्या है, जो यूनाइटेड नेशन का कन्वेंशन है और इंटरनेशनल सेटलमेंट अग्रीमेंट, मीडिएशन का हब बनना चाह रहा है भारत, क्या प्रोविजन है मीडिएशन को लेके भारत में, ये मैं अकेला नहीं हूं जिसने इन चीजों को कवर किया है। आपने मल्टीपल जगह इन चीजों को देखा होगा, दैट आई टोटली अग्री। मगर दोस्त मुद्दा यह है कि आप इन चीजों को इंप्लीमेंट कैसे कर रहे हो। तो यहां पे अगली लर्निंग जो मैं आपको देना चाह रहा हूं वो ये है कि किसी भी चीज को अगर आप कहीं से पढ़ रहे हो तो आप कहीं से भी पढ़ो, it doesn't matter, what matter is how you are implementing what you have read. आप उसको इंप्लीमेंट कैसे कर रहे हो। इमेजिन करके देखो, मैं आपसे एक दूसरा क्वेश्चन बोलता हूं। मैंने आपको एक क्वेश्चन बोला था कि आएगा कि मीडिएशन बिल 2021 पे क्वेश्चन लिखने के लिए आएगा आपको, ठीक है, कोई बात नहीं, वो नहीं आया, उससे मिलता जुलता आ गया थोड़ा, ठीक है, कोई बात नहीं। बट अगर आपसे मीडिएशन बिल के बारे में क्वेश्चन पूछ लेते तो क्या आप इन टर्म्स पे अपने आंसर को लिख पाते? एक बार सोच के देखो, एक बार सोच के देखो कि अगर आपने इस क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर किया होता मीडिएशन बिल के, तो क्या आप इस आर्बिट्रेशन के आंसर को दूसरों से बेहतर लिख पाते? क्योंकि यह बात मैं मानता हूं कि जो क्वेश्चन डिस्टिंग्विश करने का पूछा हुआ है कंपैरिजन फॉर्मेट में, इसको लिख पाना बहुत ही मुश्किल है, बहुत ज्यादा मुश्किल, that I totally agree. But हमको सबसे बेस्ट थोड़ी लिखना है, हमको तो अपने कॉम्पिटिटर से बेहतर लिखना है। सोच के देखो कि उसको तो इन दोनों चीजों में विद रिस्पेक्ट टू सिविल और क्रिमिनल केसेस क्लैरिटी नहीं है कि क्या लिखना चाहिए। मगर हम जिन्होंने इतनी बातें पढ़ी हुई हैं, इस बिल के बारे में हर चीज पढ़ी हुई है, ऑनलाइन डिस्प्यूट रिजोल्यूशन के बारे में सब कुछ पढ़ा हुआ है, जहां पे इन चीजों को कवर किया गया है टर्म्स को, सिविल और क्रिमिनल केसेस, तो क्या आप अपने कॉम्पिटिटर से बेहतर आंसर लिख पाते? जवाब है हाँ। तो आपने अगली सीख क्या ली? अगली सीख आपने ये ली कि आप जिस भी टॉपिक को पढ़ते हो उस पे आपको इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे एग्जाम में जाने से पहले सोचना पड़ेगा। आपके आकलन हर बार सही नहीं होंगे। जैसे मेरा आकलन गलत हुआ, मैंने बोला था कि मीडिएशन बिल 2021 पे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, क्योंकि इतने multiple articles the Hindu newspaper में पढ़ा चुका था, बट उन्होंने क्वेश्चन दूसरे फॉर्मेट में पूछा। बट कोई बात नहीं, हम मीडिएशन बिल को पढ़ के गए तो हमने आर्बिट्रेशन और काउंसिलेशन भी पढ़ा, और अगर इसकी बेसिक समझ भी हम लेके गए तो लोकपाल, लोक अदालत, इनसे हम कंपेयर कर सकते थे। समझ में आ रही है आपको बात? ठीक है, इसके बाद कोई और क्वेश्चन उठाते हैं जिस चीज को मैं सिखाना चाहता हूं। हाँ, इस क्वेश्चन से सीखते हैं। देखो, what changes has the union government recently introduced in the domain of centre state relations? Suggest measures to be adopted to build the trust between centre and the states and for strengthening federalism. देखो, मैं यहाँ पे आपको क्वेश्चन समझाने नहीं आया हूं, आंसर क्या लिखना है ये समझाने नहीं आया हूं। मैं आपको ये समझाने आया हूं कि किसी भी चीज को Attempt करने के लिए क्या चीज जरूरी है और उस चीज को आप कैसे अपने अंदर लाओ, ठीक है, उस चीज को कैसे अपने अंदर आत्मसात करो। अब देखो ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये क्वेश्चन बोल रहा है कि यूनियन गवर्नमेंट ने रिसेंटली ऐसे कौन से चेंजेस इंट्रोड्यूस किए हैं in the domain of centre state relations, मतलब कि जिसपे सेंटर स्टेट रिलेशंस पे इंपैक्ट पड़ रहा है, यही बात है, ठीक है। फिर वो बोल रहा है ऐसे कुछ मेजर्स बताओ जिससे ट्रस्ट डेवलप हो सेंटर और स्टेट के रिलेशन में, ठीक है, और बोल रहा है कि फेडरलिज्म स्ट्रेंथन्ड हो।
अब मुझे एक बात ये सोच के बताओ कि अगर वो यहाँ पे फेडरलिज्म शब्द नहीं लिखता तो भी क्या हम फेडरलिज्म को लिख के आते? बट ऑफ कोर्स ही बात है, अगर सेंटर स्टेट रिलेशंस के बारे में लिख रहे हो तो फेडरलिज्म ही तो हो गया। अब यहाँ पे जो एक सीरियस स्टूडेंट है, आपको पता है वो यहाँ पे क्या चीज ऑब्जर्व करेगा? वो यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करेगा कि ये जो क्वेश्चन है ये सिर्फ सरकारिया कमीशन, पुंची कमीशन, सिर्फ इस पे लिखने के लिए नहीं बोल रहा है। वो यहाँ पे एक बहुत अलग तरीके के क्वेश्चन से डील करवा रहा है और बोल रहा है कि सेंटर स्टेट रिलेशंस में कौन से रिसेंट चेंजेस हुए हैं। आप समझ रहे हो बात को? पहले क्वेश्चन को इंटरप्रीट करो अच्छे से, कौन से ऐसे रिसेंट चेंजेस हुए हैं। और अब बाप रे, इसका मतलब ऐसी कौन-कौन सी गतिविधियां, ऐसे कौन-कौन से एक्ट हुए रिसेंट में जिसने सेंटर स्टेट रिलेशंस पे इंपैक्ट डाला है। वो तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है सबसे पहला। वो पुंची कमीशन, सरकारी कमीशन, वो तो वे फॉरवर्ड में लिखोगे। पहले तो ये बताओ कि चार पांच चीजें ऐसी तुमने कौन सी देखी पूरे साल में जिसने मेजरली सेंटर और स्टेट के रिलेशंस को इंपैक्ट किया। समझ रहे हो बात को? अब यहां से मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन सिखाने वाला हूं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। पहले दो मिनट सिर्फ सुनो मुझे। सिर्फ आप एक बार ये बताओ कि आप में से किसने फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल 2023 के बारे में, एक्ट के बारे में नहीं पढ़ा अभी तक? आप ये बोल ही नहीं सकते कि मैंने नहीं पढ़ा, क्योंकि अगर आप ऐसा बोलोगे कि मैंने नहीं पढ़ा तो मैं बोलूंगा कि आप सीरियस स्टूडेंट हो ही नहीं, आप तुक्के से प्री क्रैक करके मेंस तक पहुंच गए। मैं मान ही नहीं सकता कि किसी स्टूडेंट ने इस बिल के बारे में ना पढ़ा हो। हर स्टूडेंट को ये चीज रटी होती है, है ना। जब हम इस पूरे एक्ट के बारे में, बिल के बारे में पढ़ते हैं तो हम सबसे बड़ी चीज क्या पढ़ते हैं? हम सबसे बड़ी चीज ये पढ़ते हैं कि यहां पे किस तरीके से ये जो बिल है ये कॉन्ट्रवीन कर रहा है लैंडमार्क गोदावर्मन जजमेंट को। हम इसी चीज को पढ़ते हैं। हम यहाँ पे फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट को पढ़ते हैं और जब इन दोनों चीजों को हम मिला के पढ़ते हैं तो हम क्या देखते हैं? हम यहाँ पे देखते हैं कि यूनियन गवर्नमेंट को अनरेस्ट्रिक्टेड पावर्स मिल रही हैं। बोलो हाँ, ठीक है। फिर हम अलग-अलग स्टेट यूटीज के बारे में देखते हैं और देखते हैं कि कैसे ये स्वीपिंग पावर्स को यूनियन गवर्नमेंट यूज कर रहा है। और हम ये भी देखते हैं कि यहां पे स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट में एक टसल शुरू होती है, क्योंकि हर चीज का प्रायर अप्रूवल लेना पड़ेगा स्टेट गवर्नमेंट को to lease forest land to government और प्राइवेट, मतलब खुद को भी अगर चाहिए तो इनका अप्रूवल लो। मैं आपको यहां पे समझाना क्या चाह रहा हूं पता है, कि आप लोगों ने जब इस टॉपिक को पढ़ा, जब मैंने आपको बताया कि ये सेंटर और स्टेट रिलेशंस में इंपैक्ट क्रिएट कर रहा है इन अ नेगेटिव सेंस, तो आपने ये सोचा, जो कि हर स्टूडेंट करता है, वो मेरा काम है आपको समझाना, आपने ये करा कि अगर फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल पे क्वेश्चन आया या एक्ट पे तो मैं इस चीज को लिख दूंगा।
कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के रिलेशंस में क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, कैसे स्टेट गवर्नमेंट की पावर को इन्फ्रिंज किया जा रहा है। मगर आपने उस समय ये नहीं सोचा कि सेंटर स्टेट रिलेशंस पे भी तो क्वेश्चन आ सकता है जिसकी प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, और अगर उस पर क्वेश्चन आता है तो भी तो मैं इस चीज को मेंशन कर सकता हूं, गोदावर्मन जजमेंट लैंडमार्क और जो बिल कॉन्ट्रावीन कर रहे हैं आपस में। मतलब कि मैं इस बिल के बारे में अगर एग्जाम्पल लिख के आ जाता इन एनी केस इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, तो क्या मुझे एक्स्ट्रा नंबर मिलते हैं कि ये रिसेंट चेंजेस हुए सेंटर स्टेट रिलेशंस में जो इंट्रोड्यूस हुए रिसेंटली? आप मुझे बताओ, क्या अगर एक स्टूडेंट ये एग्जाम्पल दे के आता तो उसे एक्स्ट्रा प्रिविलेज मिलता, एक्स्ट्रा एज मिलती? जवाब है हाँ, बिल्कुल मिलती। यही चीज आपको सीखनी है। अब आपको जो मैं चीज सिखाना चाह रहा हूं वो ये है कि कैसे आप अपने आंसर को दूसरों से अलग बनाओगे। मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट तो यहाँ पे सेंटर स्टेट रिलेशंस में रिसेंट में क्या चेंजेस हुए इसके बारे में लिख ही नहीं पाएंगे, कुछ स्टूडेंट्स लिख पाएंगे। आप उनमें से कैसे स्टैंड आउट करोगे? आपके एग्जाम्पल के थ्रू। आपके एग्जाम्पल सबसे हटके होंगे। जैसे अभी मैंने आपको फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल के बारे में बताया, नेक्स्ट टॉपिक जिसको आप एग्जाम्पल के थ्रू कोट कर सकते थे। यहाँ पे में से किसको ये बात नहीं पता, मल्टीपल टाइम मल्टीपल टाइम मैंने आपको बताया था कि कैसा क्वेश्चन इसमें से पूछ सकते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने एक्सटेंड किया था उनका jurisdiction of the BSF up to 50 kilometre from 15 kilometre. वो ममता दीदी ने धरना दे दिया था, जो कि वो हर चीज पे कर देती हैं, राइट। मैंने आपको ये भी बताया था कि सिक्योरिटी फोर्सेस के बारे में प्री में क्वेश्चन आ सकता है मैच द कॉलम में, राइट। यहां पे भी हमने ये बात की थी कि कैसे ये फेडरल स्ट्रक्चर को हार्म कर रहा है। तो ये अब आपका काम है कि अगर आपको ये पढ़ाया जा रहा है कि फेडरल स्ट्रक्चर किस तरीके से इंपैक्ट हो रहा है, तो आपका दायित्व है कि जो आपने PDF का प्रिंट आउट निकलवाया है इसमें आप लिखो कि सेंटर स्टेट रिलेशंस का क्वेश्चन आएगा तो यहाँ पे सीएस करके लिखो। ये होते हैं हैंडी नोट्स जिनको जब आप आखिरी टाइम पे रिवाइज करते हो तो ये आपकी हेल्प करते हैं कि अच्छा एक एग्जाम्पल उठा दिया फॉरेस्ट कंजर्वेशन का, दूसरा एग्जाम्पल उठा दिया ये बीएसएफ वाला जहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में क्योंकि दिक्कत हो रही है तो ये फेडरल स्ट्रक्चर को इंपैक्ट कर रहा है, ये आ गया सेंट्रल स्टेट रिलेशंस का दूसरा एग्जाम्पल। कितने ऐसे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने इस एग्जाम्पल को मेंशन किया होगा, आप खुद सोचो। फिर कुछ आते हैं जनरल जिनके बारे में जो हर कोई लिख रहा है वो लिखेगा, जैसे सीबीआई हमने देखा था ना, स्टेट गवर्नमेंट की कंसेंट लगती है, वो मना कर रहे हैं कि सीबीआई अब सीधे आके घुस के जांच नहीं कर सकती। फिर जैसे जीएसटी काउंसिल के बारे में ये हर कोई लिख देगा। अब यहाँ पे आप डिजास्टर मैनेजमेंट के बारे में लिख सकते थे, बट अगेन आप अपने आंसर को यूनिक कैसे बनाओगे? आप अपने आंसर में अगर ये नेट बोरोइंग सीलिंग लिमिट का जो लफड़ा चल रहा है सेंटर और केरला के बीच में, अगर आप इसको मेंशन करते, जो लगातार हम एक डिबेट सुनते आ रहे हैं सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स के थ्रू जो स्टेट गवर्नमेंट है, इसका रेवेन्यू लगातार कम होता जा रहा है, राइट, और एक्सपेंडिचर इनका लगातार बढ़ते जा रहा है। मैंने आप लोगों को एक यूट्यूब शॉर्ट में उसका एग्जाम्पल भी दिया था, अगर आपको याद है तो बताओ मुझे नीचे चैट सेक्शन में, सबको याद होना ही चाहिए वैसे तो, है ना, कि कितना percent revenue state governments collect करती हैं सारी मिलके और कितना एक्सपेंडिचर का भार इन पे डाला हुआ है। सेस सरचार्ज के थ्रू ये लोग बहुत ज़्यादा पैसा वसूलते हैं। तो ओवरऑल मैं कहना चाह रहा हूँ कि फिस्कल फेडरलिज्म को कनेक्ट करके भी क्या आप यहाँ पे अपने आंसर को लिख सकते थे, ये आप खुद सोचो। और अगर आप ये सोच पा रहे हो तो अब आप खुद सोचो कि सेंटर स्टेट रिलेशंस में रिसेंट में क्या-क्या चेंजेस हुए। जो एक आम सा एस्पिरेंट लिखेगा जीएसटी काउंसिल के बारे में, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के बारे में, सीबीआई एनआईए एक्ट में क्या चेंजेस हुए, और हम तीन ऐसे सॉलिड और यूनिक एग्जांपल देंगे जैसे net borrowing ceiling limit, Godavarman judgement कैसा कॉन्ट्रावेन करना और बीएसएफ वाला, तो क्या आपका आंसर अलग स्टैंड आउट करेगा या नहीं करेगा? Now it's up to you, ठीक है। तो एक्चुअली में जो स्टूडेंट फंसा था या फंसेगा वो ये फर्स्ट वाले में फंसेगा, दूसरे वाले में तो कोई भी लिख देगा, है ना, क्योंकि अगर उसने फेडरलिज्म पढ़ा हुआ है, जो कि पढ़ा हुआ होना ही चाहिए, वरना कर क्या रहे हो बैठ के, राइट। तो जैसे फेडरलिज्म की जितनी भी बेसिक बातें हैं, है ना, जैसे वो तो एग्जाम में एकदम क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए, यूनिटरी फेडरल में क्या डिफरेंस है, कौन कौन सी लिस्ट में क्या चीजें आती हैं। अगर कोई बोल दे असिमेट्रिक फेडरलिज्म पे, कोई बोल दे कोऑपरेटिव कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म, ये तो आनी ही चाहिए, वरना आप लिख ही नहीं सकते कुछ, ठीक है। अब मान लो दिल्ली में क्वेश्चन आ जाता कि यूटी और सेंटर के बीच में जो फेडरलिज्म है वो कैसे इंपैक्ट हो रहा है, ये सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते थे, ठीक है, बस उन्होंने इनको पूछा नहीं। तो मैं आपको क्या लेसन देना चाह रहा था वहां तक पहुंचा। वो लेसन ये था कि सेंटर स्टेट रिलेशंस को जब आप पढ़ रहे हो ना, तो कोशिश करो कि आपने कौन-कौन सी ऐसी चीजें साल भर में पढ़ी, उनको आप हर जगह एक जगह कंसंट्रेट करके लिख दो। जैसे गोदावर्मन सेंटर स्टेट में लिखूंगा मैं अगर क्वेश्चन आया तो, बीएसएफ सेंटर स्टेट में लिखूंगा मैं क्वेश्चन आया तो। इस तरीके से अगर कंसंट्रेटेड मैनर में आपके नोट्स हैं तभी आप उन एग्जाम्पल को रिप्रोड्यूस कर पाओगे, वरना भले ही आपने फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल पढ़ा हो, भले ही आपने बीएसएफ के इशू को पढ़ा हो, आप उसको नहीं लिख पाओगे। ये समझाना चाह रहा था मैं कि पढ़ने के बाद भी आप उसको लिख नहीं पाओगे, क्योंकि आपको याद ही नहीं आएगा कि सेंटर स्टेट रिलेशंस में भी इसको लिख सकते हैं, ठीक है। और रही बात वे फॉरवर्ड की, तो वो तो इस क्वेश्चन का हर कोई लिख देगा। अब लिखना ही क्या है, फेडरलिज्म के बारे में लिखना है, इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में लिखना है, जोनल काउंसिल के बारे में लिखना है, फेडरलिज्म, कोऑपरेटिव, कॉम्पिटिटिव और सेवन शेड्यूल के बारे में कोई लिख देगा, बस। सेकंड पॉइंट इशू नहीं है मेरे लिए। मेरे लिए इशू ये था कि अलग-अलग जगह जो चीजें पड़ी हुई हैं उसे कंसंट्रेटेड मैनर में एक जगह सेंटर स्टेट रिलेशंस कैसे बना आपके एक स्टूडेंट लिखे। तो ये चीज हमने यहां से सीखी। अब देखो एक और कोई क्वेश्चन उठाते हैं, जैसे ये अब देखना इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, जेंडर इक्वलिटी, जेंडर इक्विटी। बस अब रुको एक मिनट, यहां आधी जनता यहीं पे ढेर हो गई कि जेंडर इक्वलिटी और जेंडर इक्विटी क्या होता है, क्योंकि वुमेन एम्पावरमेंट तो सुना हुआ है, दस बातें लिख भी देंगे, प्रोग्राम डिजाइन, इंप्लीमेंटेशन, सब। मुद्दे की बात तो यह है जेंडर इक्वलिटी और जेंडर इक्विटी क्या होता है, अपने को ये नहीं पता। ठीक है, एक मिनट, अच्छा अच्छी याद आई, जैसे एक एक क्वेश्चन हुआ है ना, UPSC mains 2024 का ये भी क्वेश्चन, ठीक है, एक जैसे शब्द दिख रहे हैं मगर मतलब अलग है, जेंडर इक्वलिटी, जेंडर इक्विटी, ठीक है। इसी के नीचे एक और क्वेश्चन देखो, what is regional disparity, how does it differ from diversity. क्या आपको ये चीज समझ में आ रही है कि एक जैसे शब्द दिख रहे हैं मगर मतलब अलग है, मतलब एक जैसे शब्द साउंड कर रहे हैं, है ना, equality, equity, disparity, diversity. In fact अब जैसे अगर आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन खोलोगे, आप खुद खोल के देखना, मैं नहीं दिखाऊंगा, क्या आप ये बात नहीं जानते कि इंक्लूसिव ग्रोथ पे इंट्रा जनरेशनल और इंटर जनरेशनल क्वेश्चन पूछा गया था? बताओ, इंट्रा और इंटर, इंट्रा और इंटर, इंट्रा और इंटर जनरेशनल। आधी जनता वहां टपक गई कि यार ये intra generational, inter generational, inclusive क्या बोल रहा है, समझ नहीं आ रहा। आप लोगों को शायद ये लग सकता है क्योंकि आपने पेपर होने के बाद कहीं ये सुन लिया, कहीं ये पढ़ लिया, तो आपको लग रहा है कि नहीं नहीं मेरे साथ थोड़ी होगा ये, मैं तो एक मिनट में बता दूंगा जेंडर इक्विटी, जेंडर इक्वलिटी में क्या डिफरेंस है, डिस्पैरिटी डाइवर्सिटी में क्या डिफरेंस है, intra generational inter generational inclusive growth में क्या डिफरेंस है, ये तो मैं एक मिनट चुटकी बजाती बता दूंगा। ऐसा नहीं होता। जब आप एग्जाम में बैठते हो तो ऐसे कीवर्ड आपको ध्यान में नहीं आते। चलो मैं आपको एक नया कीवर्ड देता हूं, ये आज तक नहीं पूछा गया कभी भी नहीं, एकदम मेरे को थॉट आया, आपको एक कीवर्ड देता हूं इकोनॉमी का। क्या आप लोगों ने मैनिपुलेशन के बारे में सुना है? स्टॉक मार्केट में मैनिपुलेशन किया जा रहा है, अडानी के बारे में जब आप पढ़ रहे हो, ये करंट में सब पढ़ रहे हैं, राइट। वहीं जब आप एनसीईआरटी पढ़ते हो ना, ट्वेल्थ की मैक्रो इकोनॉमिक्स, आप वहां पे पढ़ते हो स्पेक्यूलेशन, स्पेक्यूलेशन। अब इमेजिन करके देखो कि अगर मैं एक एग्जामिनर जैसे आपको क्वेश्चन बना दूं that the speculation leads to stock market manipulation, आप वहां पे अटक जाओगे। पता है क्यों? क्योंकि ये टर्म आपने अभी सबसे पहली बार सुनी है, ये कभी नहीं आई, कभी नहीं सुनी आपने, मैं जानता हूं। तो जैसे ही मैंने आपको ये बोला कि speculation leads to stock market manipulation, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि सभी अटक जाएंगे, कोई ऐसा ब्रह्मास्त्र का क्वेश्चन बता दिया हो मैंने कि ब्रह्मास्त्र फेंक दिया, किसी के पास सॉल्यूशन ही नहीं है। मैं आपको सिर्फ ये सिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि आपके सामने जब भी ऐसी कोई चीज आती है ना, तो आप घबरा जाते हो कि यार ये स्पेक्यूलेशन लीड्स टू मैनिपुलेशन, अब यहाँ पे स्पेक्यूलेशन का मतलब क्या होता है, मैनिपुलेशन।
आप लोगों को ये जो चीज है इसकी प्रैक्टिस पहले से करके जानी पड़ती है, ये एग्जाम में बैठ के नहीं होता है। अब अगला क्वेश्चन आएगा स्टूडेंट का कि भाई हमको क्या पता कि मैनिपुलेशन और स्पेकुलेशन पे क्वेश्चन बनने वाला है, हमको क्या पता कि डाइवर्सिटी और डिस्पैरिटी पे क्वेश्चन बनने वाला है, हमको क्या पता जेंडर इक्विटी और जेंडर इक्वालिटी पे क्वेश्चन। बिल्कुल ठीक बात है, आपको नहीं पता, मगर आपको यह तो पता है कि इक्विटी और इक्वालिटी के बीच में मुझे डिफरेंस पढ़ के जाना चाहिए, हाँ या ना। आपको यह तो पता है कि मुझे स्पेकुलेशन का एग्जैक्ट मतलब पता होना चाहिए, और जब मैं स्टॉक मार्केट मैनिपुलेशन को पढ़ रहा हूं तो उसका एग्जैक्ट मतलब पता होना चाहिए। साथ ही साथ यही तो ब्रेनस्टॉर्मिंग होती है। जब मैं किसी चीज को पढ़ रहा हूं जैसे स्पेकुलेशन, तो मेरा दिमाग चलना चाहिए ना कि यार मैंने तो स्टॉक मार्केट मैनिपुलेशन के बारे में भी पढ़ा था, देखो कितने सेम शब्द हैं, क्यूलेशन प्यूलेशन, क्या इनको भी कंपेयर कर सकते हैं क्या? समझ रहे हो? जैसे ऑस्ट्रेलिस बोरेलिस सेम साउंड कर रहे हैं, ऑरोरा ऑरोरा सेम, ऑस्ट्रेलिस बोरेलिस, इनमें क्या डिफरेंस होता है? क्या ये नॉर्थ और साउथ के कारण अलग अलग है क्या? ऐसी चीजें अगर आप पहले से सोच नहीं रहे हो तो फिर आप क्या ही कर रहे हो। इसी को कहते हैं ब्रेनस्टॉर्मिंग, जो मैं अपने हर मेंटरशिप सेशन में कोशिश करता हूं कि मेरा स्टूडेंट पहले से सीखे। अगर आपने ऐसे 10 कीवर्ड पे भी प्रैक्टिस करी हुई है ना, आप वहां पे घबराओगे नहीं। अब मैं आपको जैसे एक और एग्जांपल देता हूं, लेट सपोजेडली, अच्छा मुझे बताओ कि सेमीकंडक्टर के बारे में कितने लोगों ने पढ़ा है? हर किसी ने पढ़ा है। एक बार आप बोल के देखो कि मैंने नहीं पढ़ा, तो फिर आप सीरियस स्टूडेंट हो ही नहीं। अब मुझे बताओ कि अगर मैं आपको बोलूं कि मुझे एक डिफरेंशिएशन लिख के बताओ, क्या आप लिख सकते हो क्या? सोच के बताना। मैं आपको बोलूं कि कंडक्टर, सेमीकंडक्टर और सुपर कंडक्टर, इनके बीच में आप मुझे डिफरेंस लिख के बताओ। अब आप ये सोच के देखो कि क्या आप इस चीज को लिखने में सक्षम हो, कंडक्टर, सेमीकंडक्टर और super conductor. Majority of the जनता बैठ गई होगी कि यार ये क्या पटक दिया इसने, क्योंकि ये क्वेश्चन अभी तक नहीं पूछा गया है कि कंडक्टर, सेमीकंडक्टर और सुपर कंडक्टर में क्या डिफरेंस है। बट मुझे सिर्फ एक बात बताओ कि क्या ये सुपर कंडक्टर साल भर से हम न्यूज में नहीं पढ़ रहे हैं क्या? सोच के बताओ। सेमीकंडक्टर पे कितने आंसर राइटिंग के सेशन कंडक्ट कर चुके हैं हम लोग, आप लोग खुद सोच के बताओ। कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में क्या हम डिफरेंस नहीं पढ़ चुके हैं? आप खुद सोचो ये कि मैंने आपको ये पढ़ाया है या जो भी आपने पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। जवाब है हाँ। बट क्या आपने कभी ये सोचने की कोशिश करी कि जब मैं कंडक्टर पढ़ रहा हूं, सेमीकंडक्टर पढ़ रहा हूं, तो एक बार इन तीनों के बारे में साथ में डिफरेंशिएशन करके तो देख लूं? अगर साथ में क्वेश्चन पूछ लिया तो क्या करूंगा वहां पे बैठ के, वहां सोच ही नहीं पाऊंगा इन तीनों में क्या डिफरेंस है। और चलो सोच भी लूंगा, मगर मैं ऐसी मूर्खता क्यों करूं, पहले से ही सोच के जाता हूं ना। एक बार अगर आज प्रैक्टिस करी जीवन में कभी भी, तो कुछ तो याद रहेगा, शुरू तो कर पाऊंगा अपने आंसर को।
लोगों से पहले, उसी में आगे निकल जाऊंगा। ये मेहनत आपको करनी पड़ेगी। ये होती है ब्रेनस्टॉर्मिंग। अब जैसे मान लो इथनिसिटी, नेशनैलिटी, क्या डिफरेंस है भैया, क्या क्या अलग अलग इंपैक्ट होते हैं इसके, इथनिसिटी नेशनैलिटी को कैसे है, नेशनैलिटी इथनिसिटी को, ये चीजें आपको पहले से करनी पड़ेंगी अगर आप यूपीएससी निकालने का और टॉपर बनने का सोच रहे हो तो। ऐसा नहीं कि इथनिसिटी के बारे में basic ethnic cleansing, ethnic cleansing पढ़ ली इंटरनेशनल रिलेशंस में, नेशनलिटी नेशनलिटी पढ़ ली प्रियम्बल में और पहुंच गए, नहीं चलेगा काम। आपको एग्जैक्टली इन चीजों के कीवर्ड पता करने पड़ेंगे। और अगर आपने, मार्क माय वर्ड्स, अगर आपने ये चीजें कर ली तो बहुत से क्वेश्चंस तो आपके लिए हलवा हो जाएंगे एग्जाम में एक्चुअली में, क्योंकि वो चीज जो एग्जामिनर पूछ रहा है वो तो आप ऑलरेडी प्रैक्टिस करके गए हो। चलो नेक्स्ट सीख लेते हैं। नेक्स्ट लर्निंग जो है वो तो बहुत ही बड़ी है, बहुत ही ज्यादा बड़ी, बहुत ध्यान से देखना। इस क्वेश्चन को पढ़ो, क्या क्वेश्चन है? क्लाउड बर्स्ट। ये क्वेश्चन है, जस्ट प्रीवियस ईयर में क्लाउड बर्स्ट पे यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था। बोलो हाँ। इसका मतलब हमने क्या सीखा? हमने ये सीखा कि अगर 2023 की मेंस में कोई क्वेश्चन आया है तो क्या हमें उसे सॉल्व करके जाना चाहिए? हाँ। इसका मतलब यह है कि जो एक गलत मनधारणा लोगों की बन जाती है स्टूडेंट्स की कि 2023 के मेंस में तो आ गया, अब 2024 के मेंस में थोड़ी पूछ सकते हैं, या 2022 में आ गया तो 2024 में इतनी जल्दी थोड़ी पूछेंगे। अरे पूछते हैं, आपका काम है उनको सॉल्व करके जाना, वो किसी ना किसी तरह आपके काम आ जाएगा। अच्छा, अब आप में से कई लोग ये भी बोलेंगे, एक तो हर चीज प्रूव करनी पड़ती है। अब आप बोलोगे कि ये जो क्लाउड बर्स्ट है तो तुक्के में आ गया, अब एक क्वेश्चन के लिए क्या मैं सारे 2023 के मेंस के क्वेश्चन करूंगा क्या, मैं तो बेवकूफ हूं। नहीं, अभी रुको। आप लोगों ने 2024 में मालदीव्स का क्वेश्चन देखा, एग्जैक्ट मालदीव्स का क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है। और आप अब ये भी बोल सकते हो कि प्रीवियस ईयर में पूछा तो गया है, मगर आप हमको बता रहे हो 2013 का एक क्वेश्चन है ना, हम बैठे हैं 2024 में, तो ये कैसी मूर्खता है। समझो बात को, ये क्वेश्चन जरूर 2013 का है। अरे भैया मुद्दा तो करंट है ना। आप में से कौन इंडिया गो बैक इशू के बारे में नहीं जानता? आप में से कौन मिजू के डिसीजन के बारे में नहीं जानता? आप में से कौन ये नहीं जानता कि इंडिया मालदीव्स का इशू इतना बड़ा हो गया था कि हमारे स्वयं प्रधानमंत्री जी को लक्षद्वीप जाना पड़ा? अब समझना मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि इस टॉपिक पे एक क्वेश्चन डेल श्योर कंफर्म था कि मालदीव्स पे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। अब ये हमारा दायित्व था कि हम इसे प्रिपेयर करके जाएं on the lines of previous year question जो हमसे दो तीन बार यूपीएससी पूछ चुका है।
समझ रहे हो आप बात को? अगर आपने मालदीव्स पे एक आंसर प्रिपेयर किया, अगर आपने लक्षद्वीप और मालदीव्स को कंपेयर करके एक आंसर प्रिपेयर किया, तब तो आपने प्रिपरेशन की, वरना आपने फिर क्या ही प्रिपरेशन की। वो तो अलग बात है कि लक्षद्वीप पे 2024 में क्वेश्चन नहीं आया, बट कंपेयर करके भी तो आ सकता था कि लक्षद्वीप मालदीव्स को कैसे बीट कर सकता है, कॉम्पीट कर सकता है, हम उसे कैसे टूरिज्म हब बना सकते हैं। आप कुछ सोच के देखो। तो मालदीव्स पे क्वेश्चन आना तो डेल श्योर था, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर आपने देखा होता तो उस बिहाफ पे आप उसे प्रिपेयर भी कर सकते थे। तो कितने क्वेश्चन हो गए? मैंने आपको क्लाउड बस बताया, मैंने आपको मालदीव बताया, चलो एक और कैग बता देता हूं। अब जैसे, अब देखो यहां पे जो क्वेश्चन है कि कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल जो है वो सिर्फ एक्सपेंडिचर की लीगैलिटी को चेक नहीं करता बट ऑल्सो इट्स प्रॉपराइटी, मतलब कि वो सुनिश्चित करता है कि वो जो खर्चा हुआ है उसका औचित्य क्या है, सही हुआ या नहीं। समझ रहे हो? अब ये जो क्वेश्चन है, मुझे बताओ कि क्या आप कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल पढ़ते हुए इस चीज को पढ़ सकते हो क्या? जवाबें नहीं पढ़ सकते, पढ़ ही नहीं सकते यार। आप कैसे इमेजिन करोगे कि कैग जो है वो ऐसा, मतलब यूपीएससी ऐसा एक क्वेश्चन पूछेगा कैग पे कि वो ये कर सकता है कि सिर्फ ये भी उसके दायित्व में आता है, ऐसा क्वेश्चन पूछेगा। बट इसीलिए तो उन्होंने पीवाईक्यू आपको दिए हुए हैं, उन्होंने एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन कैग पे पहले पूछा हुआ है। तो भले ही किताब को कैग से पढ़ते हुए आप इस चीज को अज्यूम नहीं कर सकते, मगर पीवाईक्यू के थ्रू कर सकते हो। एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा था 2016 में कि पहले तो बोला कैग की पावर एक्सरसाइज एक्सरसाइज बताओ, वो हमारे मतलब का नहीं है। उसने ये बोला कि जो ऑडिट करता है कैग गवर्नमेंट पॉलिसी का इंप्लीमेंटेशन का, क्या उससे वो ओवरस्टेप भी कर जाता है क्या? और ये क्वेश्चन पता है क्यों पूछा था? क्योंकि कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट आई थी कि 2G स्पेक्ट्रम में 1.6 लाख करोड़ का हो गया घोटाला और डी राजा को भेज दिया जेल में, गिर गई कांग्रेस की सरकार, आ गई बीजेपी। इतना बड़ा इस रिपोर्ट से इंपैक्ट हुआ था कि करप्शन हो गया, करप्शन, कॉमनवेल्थ गेम्स करप्शन हो गया इतने हजारों करोड़ का। जब फाइनली रिपोर्ट आई कैग की ही फ्यूचर में कि अरे नहीं नहीं, हम ये बोल रहे थे कि 2G स्पेक्ट्रम को अगर ऐसे ऐसे करके बेचा जाता, वो भले ही पॉसिबल ना हो उस तरीके से बेचना, अगर ऐसे ऐसे करके बेचा जाता तो इतना पैसा रेवेन्यू के फॉर्म में सरकार ले सकती थी। समझ रहे हो? इस टॉपिक पे उन्होंने क्वेश्चन पूछा था। तो अगर आपने इस पीवाईक्यू को देखा होता शिद्दत से, इसको समझा होता, तो आपसे आप खुद सोचो, मैं नहीं बोलूंगा, आप ये खुद सोचो कि जो अभी आपने इस क्वेश्चन को फेस किया, क्या आप इस क्वेश्चन को आंसर कर पाते? जवाब है हाँ।
तो आपने क्या चीज सीखी, ये आपने लेसन लिया यहां से कि पीवाईक्यूज जो हैं उनके कंटेक्स्ट को समझना है। उनके कंटेक्स्ट को अगर हम समझ गए तो जो क्वेश्चन यूपीएससी हमसे पूछ रहा है there is a very big probability कि अगर टॉपिक सेम है दैट इज कैग, तो उसको हम सॉल्व करके ले जाएंगे। इसके बाद में नेक्स्ट, अब जैसे यहां पे आप देखो आपको दिया हुआ है डॉक्ट्राइन ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नेंस, है ना, makes it necessary that the public perception of the integrity and commitment of civil servant become absolutely positive. Discuss. Majority student डर गए, और बाप रे ये डॉक्ट्राइन ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नेंस क्या हो गया। अरे भैया कुछ नहीं है, इससे हमें एक सबक मिलेगा, लर्निंग। क्या है वो लर्निंग? अगली लर्निंग आपके लिए, लर्निंग ये है कि किसी भी एक शब्द, एक टर्म, एक टर्मिनोलॉजी को देख के डरना नहीं, और किसी एक टर्म, एक टर्मिनोलॉजी को देख के बहुत ज्यादा खुश नहीं होना। चलो मैं दोनों का एग्जांपल देता हूं कॉन्ट्राडिक्टरी। ये जो एक क्वेश्चन आया है वन नेशन वन इलेक्शन पे, स्टूडेंट को लगा है साल भर में इतने पॉइंट रटे हुए हैं, 50-50 पॉइंट लिखूंगा, पूरी कॉपी भर दूंगा। मगर जब उसने देखा कि अरे ये question one nation one election पे नहीं पूछा है, बल्कि उन्होंने ये पूछा है कि कौन-कौन सी कमिटीज ने अपने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स बताते हुए वन नेशन वन इलेक्शन का जिक्र किया है और क्यों किया है। कोई बोल रहा है पैसे बचेंगे, कोई बोल रहा है ट्रांसपेरेंसी आएगी, etcetera. One nation one election 99.9999% students ऐसे हैं जिनको कम से कम 50 पेज भरने का बोले तो एक मिनट में भर दें, मगर 0.001% स्टूडेंट्स भी अलग-अलग कमिटीज का नाम मेंशन करके उनके द्वारा कौन से इलेक्टोरल रिफॉर्म्स बताए गए जिसमें वन नेशन वन इलेक्शन की बात की गई वो नहीं लिख सकते। इससे सीखा क्या? मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ये बहुत ईजी था, ये एक्चुअली में बहुत टफ क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा टफ। मैं आपको ये सिखा रहा हूं कि किसी एक शब्द, एक टर्म, एक टर्मिनोलॉजी को देख के बहुत ज्यादा खुश नहीं होना कि बिना क्वेश्चन पढ़े ही आंसर लिखना शुरू कर दिया कि चलो वन नेशन वन इलेक्शन लिख दिया और अपन बहुत खुश हैं कि भैया मेरा पेपर तो बहुत अच्छा गया। और किसी एक टर्म, एक टर्मिनोलॉजी को देख के बहुत ज्यादा दुखी नहीं होना कि ये तो पढ़ा ही नहीं है, ये तो मैं कर ही नहीं सकता, इस क्वेश्चन में तो मैं गया, इस क्वेश्चन को तो छोड़ना ही पड़ेगा, इतने नंबर 10 नंबर तो भूल ही जाओ। ऐसा नहीं होता। आप लोगों को यहां पे डॉक्ट्राइन ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नेंस के आगे integrity commitment of civil servant तो दिख रहा है, तो बस यहां पे ये कोई अलग बात थोड़ी कर रहा है डेमोक्रेटिक गवर्नेंस की। आप डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के बारे में नहीं पढ़ते, गवर्नमेंट का गवर्नेंस, तो हमारी गवर्नमेंट जो गवर्नेंस करती है वो डेमोक्रेटिक है, उसका गवर्नेंस, बस समझ रहे हो। तो यहां पे अगर आपको इन टर्म्स के बारे में क्लैरिटी है जो एथिक्स की टर्म्स हैं, तो आप इस क्वेश्चन को लिख सकते हो। कोई ऐसी बात नहीं कि डॉक्ट्राइन लिख दी तो कोई अलग डॉक्ट्राइन है जो आपने नहीं पढ़ी जिसके बारे में यहाँ पे लिखना है। ये कुछ चीजें आपको अपने दिमाग से वहां पे खेलना पड़ेगा कि भैया अगर कोई ऐसी डॉक्ट्राइन होती डेमोक्रेटिक गवर्नेंस पे, अब मान लो यार डॉक्ट्राइन ऑफ डेमोक्रेसी लिख दूं, अरे भैया अगर डेमोक्रेसी पे कोई डॉक्ट्राइन होती तो मैंने पढ़ी होती ना, मैं फुद्दू थोड़ी हूँ जो इतने साल से पढ़ रहा हूँ या इतने टाइम से पढ़ रहा हूँ रोज दस दस बारह बारह घंटे।
समझ रहे हो? तो ये कुछ दोस्तों लेसन्स थे। वैसे देखो देने के लिए तो बहुत सारी चीजें हैं, मतलब और चार घंटे बोलता रहूंगा मैं, मगर ये वो कुछ की चीजें हैं जो मैं चाहता था कि हर स्टूडेंट सीखे। और भी जैसे जैसे मैं न्यूज़पेपर सेशंस कंडक्ट करता हूँ, मैं जैसा आप जानते हो डेली बेसिस पे आपको ये चीज़ें सिखाने की कोशिश करता हूँ। So stay tuned with me to learn these type of things. That's it from my side for this particular lecture. We'll meet you soon. Till then, keep shining. Have a good day.